सोते सोते वजन घटाएं साथ दिन में वजन घटेगा अच्छी और गहरी नीन्द से बर्न होता है फैक नीन्द में भी वजन घटाने में मरतगार ही ये पाँच तरीके कैसा हो यदि आप सोकर वजन घटा सकें सुनने में थोड़ा चुकाने बारा लग सकता है लेकिन ये सच है अगर कुछ आदतों को अपनाया जाए तो नीन्द के दोरान भी शरीर में जमा फैक को कम किया जा सकता है आज जानिये विज्ञान अधारित ऐसे ही पाँच तरीकों के बारे में नीन्द गहरी हो तो फैक तेजी से बर्न होता है नीन्द गहरी हो तो शरीर का फैक तेजी से बर्न होता है ये वास्तेविक्ता में सकते है क्योंकि गहरी नीन्द में हमारे शरीर का मैटबॉलिजम तेज होता है और फैक जलाने की शमता बढ़ जाती है इसलिए नींड को महतरपूर बनाये रखना शारेरिक स्वास्त के लिए बहुती जादा जरूरी है यहरी नींड ना केवन हमारे दिमाग को आराम देती है बलकि यह हमारे फिजिकल हेल्थ के लिए भी बहुत जादा इंपोर्टेंट है नई शोदों के अनुसार अगर आपकी नींड गहरी होती है तो आपका शरीन फैट को तेजी से बन करता है इसका मतलब है कि सही मातरा में नींड लेने से आपको बजन भी नियंत्रित रेता है इसलिए स्वस्त जीवन शेली का हिस्सा बनाए रखने के लिए गहरी नींड को बहुत ही जादा इंपोर्टेंट बनाए रखे है गहरी नींड के विशेश महत्म को समझने के लिए पहले हमें ये समझना आवशक है कि नींड काम केसे करती है और हमारे बोडी के लिए क्यों regenerated होते हैं जिससे हमारी physical ability बनी रहती है गहरी नीन के लागों में वजन नियंतरण और fate बनने की बात आती है वज्यानिक अध्यनों के अनुसार अगर हमारी नीन गहरी होती है तो हमारा metabolism तेज होता है और fate जलाने के लिए शमता पड़ जाती है ये आम रूप से नीन के और घैलिन की संतुरित उत्पादन की काराण होता है जो हमें वजन को नियंतरण करने में बदत करते हैं इसलिए यदि हम नीन की उपेक्षा नहीं करते हैं और प्रति दिन परियाप्त समय में नीन लेते हैं तो हमारे शरी का metabolism स्वस्त बना रहता है और हम अपने वजन को न बंद करता है रोज साथ से आज घंगते की अच्छी नीन इस प्रक्रिया को बढ़ाती है गहरी नीन के लिए बैट टाइंग रूटीन ज़रूरी है सोने से लबबग दो घंगते पहले गैजेक्स बंद कर दें बैग्रूंग ठंडा रखें और कमरे के बाताबर्ण को सोने का रूटीन बनाने से हमारे शरीय के अंदर चल रहे हार्मोनों की समानता बनी देती है इससे हमारे हार्मोन बहतर तरीके से काम करते हैं और हमें बहतर स्वास्त की प्राप्ती होती है इसके अलावा नियमिन नीन्द से हमारे दिमाग की शमता बढ़ती है हमारा मन शान और इस्टिर रहता है और हम positively रूप से अपने दिन को निर्धारित कर पाते हैं इसलिए सोने का नियमित वतिन बराना हमें एक स्वर्स और संतुली जीवन जीने में मदद करता है दोस्तों जब आप रोज ते समय पर सोते और जागते हैं तो शरी फेट बन करने वाले हार्मोन जैसे की ग्रोथ हार्मोन को बहतर तरीकी से इस्तमाल करता है इसके अलावा ये insulin sensitivity को भी नियंतर करता है जिससे फेट बन करने में मदद मिलती है इसलिए वीकेंड में भी तैसरे पर ही सोएं और जागें इसे शरीर की प्राकरतिक सार्केडियन व्रिदम पहनी रहती है और वो बहतर होती है Lean protein अधिक ले metabolic rate बढ़ाता है सोने के 2-3 घंटे पहले भोजन और उसमें अधिक lean protein दोन ज़रूरी है क्योंकि भोजन के तुरंद बाद सोने थे शरीर fat burning mode में नहीं आपाता वही lean protein resting metabolic rate को बढ़ाता है ये देर रात होने वाली craving भी घंटाता है दाले, बेसन का चीला, पनीर, अंडे आदी इसका अच्छा स्त्रोथ है Intermittic fasting करें जमा हुवा fat खटता है Intermittic fasting से need में fat 30 से burn होता है इसमें भोजन की अवदी को सीमित करते हुए उपवास की अवदी को बढ़ाते हैं इसे शरीर उर्जा के लिए पहने से जमाववा fat का उप्योग करना शुरू कर देता है इसे 12 घंटे के उपवास से शुरू करके 14 से 16 घंटे तक बढ़ा सकते हैं Metabolic को भी बढ़ाता है जिससे नीन की दोराल fat burn करने में वदत मिलती है यदि जिम नहीं जा सकते हैं तो Bodyweight exercises जैसे की Push Up, Pull Up, Planks आदे भी परयाप्त हैं जिनको आप आसानी से कर सकते हैं तो दोस्तों अब आप अच्छे से ही समझ गए होगे कि कैसे आप सोते हुए भी अपने से जुड़ेती वीडियोस के लिए आप हमारे चरल फिकने सीकर को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं धन्यवाद